हेलो दोस्तों, मैं हूं Rishabh Chatterjee. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Fire TV Stick remote के बारे में। एंड एक जो मतलब कमेंट बहुत सारे मेरे वीडियोस में आए हैं, ज़्यादा नहीं आए हैं बट एवरी वीडियो में एटलीस्ट एक दो कमेंट आती है इसके बारे में। तो मैं सोचा आज के इस वीडियो में थोड़ा सा बात कर लेते हैं इसके बारे में। तो Fire TV Stick का जो remote है ना दोस्तों, इसमें एक कंप्लेंट जो आ रहा है वो है कि बैटरी ड्रेन का कोई इशू है कि नहीं। तो मैं actually Fire TV Stick almost two years plus से यूज़ कर रहा हूँ। मैंने 4K भी यूज़ किया है, 2019, 2020 लाइट भी अभी यूज़ कर रहा हूँ रेगुलरली। तो क्या ये प्रॉब्लम रियली है कि नहीं, क्योंकि एक्चुअली मैंने भी ऐसे नोटिस किया है, ठीक है, कि कभी-कभी ये remote काम करना बंद कर देता है। ये वाला नहीं, ये तो मेरा नया वाला है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आया है, बट जो पुराना वाला था उसमें कभी-कभी मैंने नोटिस किया है। तो दोस्तों एक्चुअली इसको बैटरी ड्रेन इश्यू बोलना इज not right, क्योंकि बैटरी ड्रेन इश्यू नहीं है। प्रॉब्लम क्या है मैं आपको बताता हूँ। तो प्रॉब्लम जो होता है वो है कि जब आप remote use करते हैं, सपोज नॉर्मल यूज़ कर रहे हैं, एक वीक दो वीक पूरा यूज़ किया, कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुआ, सडनली एक दिन काम नहीं कर रहा है, ठीक है, तो आपको क्या लगेगा, बैटरी खत्म हो गया। बट आपने रिसेंटली नया बैटरी लगाया है तो आपको लगेगा this is a battery drain issue, ठीक है। बट इन रियलिटी एक्चुअली इसका सोल्यूशन जो मुझे मैंने मतलब टेस्ट किया है, ये काम भी करता है। नंबर वन सोल्यूशन, आप अपना जो बैटरी है उसको निकालिए, फिर से डालिए, काम करना शुरू कर देता है, ठीक है। बस थोड़ा सा कहीं लूज कनेक्शन जैसे हो जाता है तो कभी-कभी इसलिए काम करना बंद कर देता है, तो वो निकालिए डालिए, काम करना शुरू कर देगा। नहीं तो कभी-कभी हमारा इंडियन स्टाइल में भी चेंज करना पड़ता है, remote को दिखाना पड़ता है कि बॉस हम बॉस है, तो ऐसे करके ऐसे करके मारना पड़ता है। मारने से भी ज़्यादातर समय ठीक हो जाता है। मैंने भी एक्चुअली जस्ट मैं फ्रैंकली बताता हूँ, दो तीन वीक पहले आ, मैं जो 2019 वाला यूज़ कर रहा था तो उसमें भी मैं नया बैटरी लगाया था एंड तीन चार दिन बाद काम नहीं कर रहा था remote. अभी वो remote बहुत बार गिरा भी है, तो maybe one of the reason की वो प्रॉब्लम आ रहा है। आपका हो सकता है नहीं गिरा, बट ऐसे कभी-कभी होता है। सो, तभी मैं सोचा हाय मेरा भी क्या बैटरी ड्रेन इश्यू आ गया, तो मैं बैटरी को निकाला, डाला, काम करना शुरू हो गया। तो basically this is the solution दोस्तों। आप मुझे बताएं, मोस्टली ये आप करेंगे तो सॉल्व हो जाना चाहिए। तो अगर आप ऐसे कोई प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं तो रिमूव द बैटरी और थोड़ा सा टक टक कर लीजिए। नहीं तो और एक सॉल्यूशन जो है, अगर आपका remote डिस्कनेक्ट हो जाता है तो आप अपना जो मोबाइल है उसमें Fire TV Stick का ऐप रहता है, वो अपने Fire TV Stick से कनेक्ट कर लीजिए, ठीक है। कनेक्ट करने के बाद आप अपना सेटिंग्स में जाइए, remote में जाकर अपना जो remote है उसको डिस्कनेक्ट कर दीजिए, ठीक है। फिर से एक बार पेयर कर लीजिए। पेयर करने से भी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। मैंने कभी ऐसे सोल्यूशन नहीं किया है, नॉर्मली वो फर्स्ट टू से ही हो जाता है, बट सपोज आपका नहीं हो रहा है, फिर से फिर से डिस्कनेक्ट हो जा रहा है, तो आप सेटिंग्स में जाके फिर से एक नया पेयर कर लीजिए, पुराना वाला निकाल के। Mostly will solve your problem. तो अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा, मुझे लगा कि मैं यूज़ कर रहा हूँ एंड देखा भी हूँ, तो आपके साथ शेयर कर दूँ। इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक ज़रूर करना दोस्तों, ताकि अगर किसी को ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है तो फिर नया नया खरीद के कभी कभी लगता है क्या है, कुछ प्रॉब्लम है क्या, तो अगर ये वीडियो देख लेंगे तो हो सकता है उनको हेल्पफुल रहे। तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए दोस्तों। आप अगर Fire TV Stick use कर रहे हैं, आप भी अपना ओपिनियन शेयर कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में। एंड वीडियो अगर अच्छा लगा like, subscribe the channel and press the bell icon अगर आप नए हैं इस चैनल पे। एंड मुझे फॉलो कीजिए इंस्टाग्राम पे at the rate rcmediahouse। आज के लिए इतना ही था दोस्तों, फिर से अगले वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए bye bye and stay safe.